मुंबाई और दूसरे शहरों में फसे लोगों के लिए मसीहा बन कर सोनु सूत ने उन्हें घर भेजने का बीड़ा उठाया पिछले लगभग एक महीने से वो लगातार लोगों को उनके घर भेजने की कोशिश में जुटे है इसके लिए बस, ट्रेन और यहां तक की प्लेन तक से अपने खर्च पर सोनु लोगों को उनके घर भेज रहे हैं लेकिन हाली में अचानक सोनु एक बात से बहुत नाराज हो गया दरसल नेक काम कर रहे सोनु सूत को कुछ लोग परिशान करने की कोशिश कर रहे हैं पहले वो लोग सोनु सूत से ट्विटर पर मदद मांगते हैं और उसके बाद खुद ही गायब हो जाते हैं इससे सोनु और उनकी टीम को बहुत दिक्कत हो रही है इसी मामले को लेकर सोनु सूत ने ट्विट कर लिखा लोगों से अनुरोध है कि वही मदद मांगे जिनको जरूरत है ऐसा देखा गया है कि पहले लोग ट्विट कर मदद मांगते हैं और बाद में उसे डिलीट कर देते हैं ये साबित करता है कि वो फेक है ये हमारे ओपरेशन को बाधित करता है और वास्तविक जरूरतमंदों को प्रभावित करेगा तो कृपया उन लोगों के बारे में सोचे जिन्हें आवश्यक्ता है बतादे कि कुछ दिनों पहले ही सोनू सूद ने लोगों को उनके नाम पर हो रही ठगी से बचने के लिए भी सचेत किया था कुछ लोग सोनू के नाम पर लोगों से पैसे मांग रहे थे जिसके बाद सोनु सूध ने इसे लेकर भी ट्विटर पर लोगों से कहा था कि वो लोगों के लिए ये काम फ्री में कर रहे हैं सोनु सूध लगातार बस, ट्रेन और प्लेन के जरिये प्रवासी मजदूरों को उनके घर भेज रहे हैं मतादे की हाली में सोनुसूद मातोश्री में महराश्र के मुख्यमंत्री उधव ठाकरे और उनके बेटे आदित्य ठाकरे से मिलने पहुचे थे मुलाकात के बाद बाहर निकलते ही सोनुसूद ने कहा कि कश्मीर से कन्या कुमारी तक हर पार्टी ने उनका समर्थन किया है आपने पेपने निपने थे लीकों सुपर्टे को एपने यह लुग पहुंचेंगे और मैं पहुंचता रहूंगा जब तक आपी माइडने अपने घरते के निपने पहुंचुगा एंट अव्री पार्टी फॉर्टी काश्मीर तो कन्या कुमारी एपने अगर्ते कॉमरी थे झाल